नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका OnlyPCS में आज है हमारा Physics का GS Pointer है उसका ही Second Lecture है इसमें देखेंगे है मापक यंत्र और उनके पेमाने के बारे में तो पहला वीडियो जो इसने नहीं देखा है वो देख लें ये बहुत important सिद्दोगा आपके exam के लिए UPPCS होने जा रहा है और बिहार के लिए बहुत fast तरीके से आप पूरा अगर गढ़ना चक्र बगएरा पुराने कुशन का revision करना चाहते हैं तो ये उसमें बन नाइनर के लिए बहुत अच्छा सिद्दोगा ठीक है ना तो जिसने नहीं देखा है और भी सारे pointer पढ़ चुके है तो प्लेलिस्ट में जाके उनको देख लीजी और जो लोग नए है इन्हों ने चैनल को भी subscribe नहीं किया तो नीचे red बटन को दवा दें जिससे कि आप तक नए वीडियो का notification पहुंच सके और हमसे आप जुड़ सके तो चलिए शुरू करते हैं इसमें पहला question है महासागर में डूबी हुई बश्तु की इस्थिती जानने के लिएक किस का प्रयोक किया जाता है तो सुणार तकनीक का प्रयोक किया जाता है सुणार प्रयोक किसी लिए ल áreas आजाता है नो संचालनों के द्यूरा ये इसका प्र इडियो मीटर में मापा जाता है और एनिमो मीटर से क्या मापा जाता है तो पवन का बेग मापा जाता है एनिमो मीटर से अब इन में से पूछा है कि बायू की गती को किस में से मापा जाता है तो उपर बात कर लिए एनिमो मीटर से बायू की गती मापी जाती है M-meter से क्या मापन जाता है बिद्धुद्धरा और Tachymeter छेते दूरियों, लंबबत उन्ने अनों एवं देशाओं का मापन Tachymeter से किया जाता है पाईरो मीटर किसके लिए यूज होता है तो पाईरो मीटर में जो उच्च ताप वाले जो मापन किये जाते हैं, पाइरोमीटर के द्वारा, ठीक है न और ये option दिये हैं, इसमें से पूछा है, पाइरोमीटर किसको कहा जाता है, तो बिकिरण ताप मापी को ही पाइरोमीटर बोला जाता है, वह है धर्मामीटर जो 2000 degree centigrade मापने हेक प्रयोग में लाये जाता है तो क्या पूर्ण बिकरण पायरोमीटर का प्रयोग किया जाता है जब 2000 degree centigrade या उससे अधिक मापना हो तो पायरोमीटर का उपयोग किया जाता है पायर हिलियोमीटर का प्रयोग किसमें किया जाता है तो solar radiation को मापने के लिए किसका किये जाता है पायर हिलियो मीटर का उपयोगती है यह आद रखिएगा सारे पूछे हुए कुश्चन है रिपीटेड है बहुत बार एक जाम में यहीं से अकसर physics, chemistry और bio यहीं से रिपीट होते है अगला कुश्चन है मैनो मीटर के द्वारा क्या मापा जाता है तो गैसों के दाब की माप मैनो मीटर के द्वारा की जाती है हाइगरो मीटर सापेच आद्रता को मापता है बायू में स्प्रिंग तुला भार को मापता है और ओडो मीटर किसको मापता है बाहनों के पहियों द्वारा ते की गई दूरी मापने का यंत्र है ओंडो मीटर है ओंडो मीटर विद्धुत चुम्ब की तरंगों की अब्रती मापने के लिए यूज होता है और ओडियो मीटर द्वनी की तिब्रता मापने की इकाई है ये बायो मंडलिये दाब किस में मापा जाता है तो बैरो मीटर में साधान ते बैरो मीटर में किसका प्रयोग किया जाता है तो पारे का उपयोग किया जाता है दूद का आपेच्छिक गनत किस में मापा जाता है तो lactometer में दूद का आप इच्छे घनत मापा जाता है thermometer resistor एक उपकरने हैं जो क्या कारे करता है electronic thermometer की बहांती कार करता है आपका thermo resistor आगे देखते हैं इसमें आपको समेलित करना है इस्ठे तो इसको किसके लिए हरदे की दोनी सुनने के लिए उपयोग किया जाता है इस फिगनो मैनो मीटर का उपयोग रक्त चाप मापने के लिए किया जाता है और केरेटो मीटर का प्रयोग सोने की सुद्धता के पता लगाने के लिए किया जाता है रक्त दाब नापने के लिए कौन सा यंत्र है तो स्फिगनो मैनोमीटर रडार उपयोग में आता है किसलिए कि रेडियो तरंगों द्वारा बस्तुओं की इस्थिति ग्यात करने में रडार का उपयोग किया जाता है अब इसमें से पूछा है कि तापमान में इनके अंदर र इब्रता रेक्टर पैमाने पर मापी जाती है यह भी या भूकमपी लहरों का आयाम रेक्टर पैमानों पर मापा जाता है Celsius से जानते हैं ताप की एकाई है और किलो वाट आवर दिद्दुत की है और जबकि RH फेक्टर रक्त से संबन देता है और रियक्टर पहमाना भूकम्प से भूकम्प मापी यंत्र कौन सा है सिस्मो ग्राफ या रियक्टर पहमाना याद रखीगा सिस्मो ग्राफ में रिकॉर्ड किया जाता है भूचा लित्यादी को और भूकम्प सिस्मो ग्राफ से संबन देता है उचाई अल्टी मीटर से प्रतिरोध ओम से संबन देता है ठीका ना रेजिस्टेंस जो होती है वो ओम में मापी जाती है आगे देखने फैदोमीटर समुद्र की गहराई से संबन देता है, बैरोमीटर बैमंडली दाप से है, जबकि अल्टी मीटर उचाई से संबन देता है, फैदोमीटर का उपयोग समुद्र की गहराई के लिए बात उपर हो गई, सिस्मोग्राफ का उपयोग होता है भूकम के के लिए बैरो बैरोग्राफ का बैमंडली यह दाप के लिए आगे देखते हैं उपर तो यह उपर है मैनोमीटर मैनोमीटर दाब के लिए उपयोग होता है और कार्बोरेटर का प्रयोग किसलिए होता है जो आंतरिक दहन इंजन के लिए कार्बोरेटर का उपयोग किया जाता और फोनोमीटर इसका उपयोग किसलिए होता है तो दुहने की तीब्रता एबम इस्पंदन आब्रती के मापन में इसका उपयोग किया जाता है जूट का पता लगाने वाला यंत्र कौन सा होता है तो उसे पोलीग्राफ बोला जाता है चलिए कुछ और लिस्ट देख लेते है ये टॉपिक तो हो गया कुछ और लिस्ट देखते हैं जिससे कि आप उसका भी रिवीजन कर सकें ठीक है न देखी ये कुछ उपकर्ण है इनका उपयोग किया जाता है बहुत इंपोटेंट है ये इस रिपीट होते रहते हैं तो आप इनको अच्छे से देख लिजगा एक लिए कि तीनो मीटर का उपयोग व तो कैली परस का उपयोग होता है बस्तूओं के आंत्रिक एवं बाहे ब्यास को मापने के लिए इसका उपयोग किया जाता है और बोलो मीटर का उपयोग किसलिए होता है तो उसमी या विद्धुत चुम्बकी बिकरण संसूचक यंत रही है केलोरो मीटर तो पदार्थड़ दोरह अब सोच सित्या लिए मौकц की गई उसमाक की मात्रा इससमें मापी जाते है केलोरि हिट्थ हो गञे कार्डियोग्राफ किसलिए हिर्दयि गधी को रिकॉर्ड करने के लिए कार्डियोग्राफ का उपयोग किया जाता है कुछ और देखते हैं, चलिए, क्रोनो मीटर, समय का पूर्ण परिसुद्धता के साथ मापन करने वाली गड़ी होती है, जिसका प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है, तो नाविकों द्वारा समुद्र में किया जाता है, क्रोनो मीटर का, जबकि कोलोरी मीटर, इसमें सारा पदार्थ की सांधरता का पता लगाने में इसका प्रयोग किया जाता है, और कैथेटर मीटर, उर्द्वाधर दूरी या ऊचाई मापने के लिए, और क्रायो मीटर, एक प्रकार का थर्मा मीटर होता है, जिसका प्रयोग अतिनिम्न ताप मापने के लिए किया जाता है क्राइव मीटर का प्रयोग अतिनिम्न ताप मापने के लिए किया जाता है ठीक है न और साइक्लोट्राउन एक प्रकार का कंड त्वरक होता है जो आविशित कड़ों की गती को मापता है आगे देखते हैं देखें क्रेस्कोग्राफ है पौदों की ब्रद्धी को मापने वाल मापा जाता है डिलेटो मीटर में और यह है डिप सरकिल इस यंत्र की मदद से किसी इस्थान के जो नतीकोंड होता है डिप एंगल को मापा जाता है जबकि डाइनमो मीटर यांत्रिक उर्जा को बिद्धुत उर्जा में परविर्थित करने वाला यंत्र है तो यह डाइनम का उपयोग किसलिए किया जाता है तो मस्तिस्क की बिद्धुति ये गतिविदी को मापने वाला यंत्र है बहुत बार कुशन पूछा गया है और आगे भी पूछा जाता रहेगा इससे इलेक्ट्रो मीटर बिद्धुत आवेस या बिद्धुत विवानतर का मापन करता है इलेक्ट्रो मीटर और इलेक्ट्रो इसकोप ये किसी निकाय में बिद्धुत आवेस की उपस्थिती का पता लगाता है और जबकि एंडो इसकोप का उपयोग के सरीर के जो आंत्रिक अंग होते हैं उनका परीक्षन करने के लिए इसका उपयोग एंडोस्कोप का किया जाता है फैदो मीटर बता दिये समुद्र की गहरा ही मापी जाती है फिलक्स मीटर चुम्बकी प्रवहा मापा जाता है इसमें फिलक्स मीटर में गैलवेनो मीटर यह इंपोटेन्ट है बित्ददार मापी जाती है यही बहुत ही मीटर है जब कि गैलवी मीटर इसमें गुरूती त्वण मापा जाता है गैलवी मीटर चयर्र में में जायरों मीटर है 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 हाइड्रोमीटर किसलिए होता है उपयोग तो यह द्रबों या जलके तोलनात्म घनत्तु का मापक यंत्र है यह हाइड्रोमीटर आगे देखते हैं आगे हैं कुछ हाइड्रोमीटर बायमंडल की जो सापेच्छिक आद्रता होती है इसको मापा जाता है पेशलिए उनमें रिक्रोड करने वाला उपकरन है हाइड्रोफोन हाइड्रो इसको बाताव। उपस्थित आद्रता के परिवर्तन को दर्शाता है और हिप्सोमीटर इसमें दीगई ूचाई पर जलके क्वथनांक को ग्यात कर उचाई का मापन किया जाता है और काइमोमीट का जो बिभिन स सारी रे गत्विदियां होती है जैसे रक्त चाप मास पेसियों का संकुचन आध के परिवर्तन का ग्राफ इसमें देखा जाता है काइमो ग्राफ के द्वारा ठीक है लेक्टो मीटर दूद की गुडबत्ता का पता लगा जाता है लेक्टो मीटर से और लक्स मीटर प्रकास की तीब्रता के लिए और जबकि लिसी मीटर बास्तिविक वास्पोत सर्जन मापा की अंतर होता है लिसी मीटर जबकि मेगनेट को मापा जाता है तथा उसमें देशाकावी मापन किया जाता है मेगनेट से समझ आ रहा होगा चुम्बकी छेतर से और जबकि मैनो मीटर इसमें द यह द्वनीत रंगों को बिद्दुद इस्पंदनों में परवर्थित करता है माइक्रोफोन माइक्रोटोम ऐसा यंत्र है जो आड़ू भी गिये आड़ू भी निरिच्छन के लिए इसका किसी बस्तु का छोटे-छोटे भागों में विभाजित कर देता है माइक्रोटोम खास इंपोटेंट नहीं है ओडोमीटर किसी बाहन द्वारा ते की गई दूरी का मापन करने वाला यंत्र है ओडोमीटर यह इंपोटेंट है पैरिस्कोप तो यह ओट या आवर्ण में रहते हुए जो प्रेक्षक को अपने आसपास की बस्तुओं को देखने में समर्थ बनाने वाला यह और इसके बारे में देख लिजिएगा फोनोग्राफ द्वनी की यांत्रिक रिकॉर्डिंग करता है एवं उनका पुनरुत पादन करता है रिजनरेशन उनका करता है आपका फोनोग्राफ आगे देखते हैं और कुछ यह इंपोटेंट है इससे बाहर आपको नहीं मिलेगा क्योंकि यह आपको बाइलोजी में भी सब पढ़ने पढ़ेंगे और इसमें भी इसलिए मैंने एक जगह इसको इसी वीडियो के साथ जोड़ दिया है फोटोमीटर प्रकास तीब्रत मापके यंत्र है और पोटेंशियोमीटर किसी सेल की चो इलेक्ट्रो मोटिव फोर्स हो उच्छे तापमान को मापता है जबकि साइक्रोमीटर सापिच्छिक आद्रता का मापन करता है और रेंगेज बरसन इत्याद की मापन इसमें रेंगेज में किया जाता है और नेक्स्ट है रेडियोमीटर में बेकरेन द्वारा प्राप्त उर्जा को मापा जाता है रेफ्र रेफ्रेक्टो मीटर में अपवर्त नंग का मापन करता है यह रेफ्रेक्टो मीटर तो यह खास नहीं है और सेलिनो मीटर किसी बिलियन की लवड़ता का मापन किया जाता है सेलिनो मीटर में जबकि सोलेरी मीटर यह सौर विक्रेन की तीब्रता को यह भी मापन करता है और सेक मेनोमेटर के विलिए रक्तचाप मापन जाता इसमें, पहले बात हो चुके, स्ठेटोस्कोप हिर्दे की गती सुनने के लिए प्रयोग होता है, स्पीडोमेटर किसी बाहन की गती प्रदर्शित करने वाला यंत रही है, और टेकोमेटर ये बस्तुओं जैसे इंजन या सौफ विसकोमीटर का उप्योग होता है, विसको सिटी से समझ आ रहा होगा, विसको सिटी के मापन के लिए विसकोमीटर का उप्योग किया जाता है, बिंड बेन, ये पवन की दिशा मापक यंत्र है, बिंड बेन, तो दोस्तों ये बहुत ही महत्तपूर हो गए, जितने भी को मर्ज करके देखाएंगे तो आज की वीडियो में इतना ही थैंक यू थैंक यू सो मच